चलिए एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर। तो सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो साथियों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं navy Pur academy, हर एक इंडियन नेवी लवर का favourite YouTube channel navy Pur academy. और साथियों, आज हम कुछ ऐसी चीज़ें आपको यहाँ पर डिलीवर करने वाले हैं जो कि शायद ही यूट्यूब पर कोई चीज़ें मतलब इस वे में आपको कोई बताता होगा, और इसमें बहुत सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे। और अगर देखिए एक चीज़ कि आप लोग सिर्फ डेट देखने आए हो ना, तो प्लीज़ इस वीडियो को क्विट कर जाओ, क्योंकि ना तो मैं एग्जैक्ट डेट बताऊंगा और ना ही मतलब एक, मतलब हम इतना चीज़ों को लगभग लगभग आपको इस कदर बताएंगे ना कि आपको सच में लगेगा कि हाँ इस डेट को हो सकता है। बट हाँ, अगर आप सोच रहे हो ना कि भैया बोल देंगे कि आज रिजल्ट आएगा इतना बजे, तो वैसा कुछ नहीं है। तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को क्विट कर लीजिए। बाकी 02/2023 BATCH का मतलब बहुत सारी चीज़ें जो जानना चाहते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको भी शायद लगता है, या फिर मतलब चीज़ें कुछ ऐसी है कि जो आपको भी मालूम नहीं है क्या-क्या होने वाला है, तो वो सभी चीज़ें मतलब इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और मेरे भाई चीज़ों को मैं दिल से बताता हूँ, चाहे मेरे पास समय हो नहीं हो, फिर भी मतलब समय निकाल कर वीडियो लाता हूँ। और इतना डेडिकेशन के साथ कि फ़ैन भी ऑफ करके मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ कि ताकि नॉइज भी नहीं आए। तो इसका मेन साफ मतलब है भाई चीज़, चीज़ों को एकदम सही और सटीक तरीके से बताना, और ताकि मतलब आपको एक सही प्रॉपर गाइडेंस मिल सके। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और भाई चलिए अभी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि पहला चीज़ कि आपका रिजल्ट कब आएगा। एकदम धीरे-धीरे हम लोग सिस्टमेटिक तरीके से बात करेंगे। देखिए क्या है ना दोस्त कि रिजल्ट को लेकर हमने बात किया आगे भी, और बहुत, अ, जगह पर मैंने बात किया, और यहाँ तक कि सर लोग से भी मैंने बात किया, तो बोला जा रहा है कि मतलब एक कंफर्मेशन डेट अभी मतलब नहीं आ पा रहा है। मतलब दो डेट को लेकर आपका रिजल्ट मतलब आने के चांसेस है। वो डेट तो मैं अगर बताता हूँ तो कहीं ना कहीं उस डेट को रिजल्ट आ जाएगा, तो आप लोग बोलोगे कि वाह आनंद भैया ने तो बता दिया, और नहीं आया तो आप लोग फिर वही कि भैया को मतलब कुछ पता वता नहीं है, बस ऐसे ही प्रिडिक्शन कर देते हैं। तो मैं वैसा कुछ नहीं करने वाला हूँ, बस इतना कहूँगा कि आपका रिजल्ट बहुत जल्द आ जाएगा, और यहाँ तक कि रिजल्ट आपका मतलब 1 से 2 दिन में आ जाएगा। वैसे मैं मोस्ट प्रोबेबली एक चीज़ आपको इशारा कर देता हूँ, पिछला बार रिजल्ट 01/2023 BATCH का रिजल्ट 27 तारीख को ही आया था, समझ रहे हैं ना, महीने के 27 तारीख को आया था। तो इस बार भी हो सकता है, कल थोड़ा सा चांसेस है, बाकी आज रिजल्ट आने का कोई चांसेस नहीं है, समझे। आज है 26 तारीख, आज रिजल्ट आने का कोई चांसेस नहीं है 110%, बट कल चांसेस है कि थोड़ा बहुत रिजल्ट आ, आ सकता है। बट हाँ, जो चीज़ें हैं ना कि मान के चले कि जो चीज़ें हैं कि जैसे आपका स्टेज टू होगा कब, ये सब चीज़ें हम एकदम करेक्ट बताएंगे। तो अभी स्टेज टू आपका होगा बीस तारीख के लगभग लगभग, मतलब अठा सत्रह तारीख और अठारह तारीख को म्यूजिशियन वालों का आपका फिजिकल है, ट्रेड टेस्ट है। ट्रेड टेस्ट का मतलब वही जो सिंगिंग करते हैं तो उनका ट्रायल लिया जाएगा, कैसे गा रहे हैं आप, और जो तबला बजाता है तो तबला बजा कर दिखाएगा, और बाकी जो वायलिन वगैरह मतलब फिर से बिगुलर है तो बिगुल बजा कर दिखाएगा। तो तो ये चीज़ें हैं, यानी कहीं ना कहीं INDIAN NAVY अपना फिजिकल अट्ठारह तारीख, सत्रह अठारह तारीख से कंडक्ट करवा रही है। तो कहीं ना कहीं मैं कहना चाहूँगा कि हर एक बार थोड़ा सा मतलब म्यूजिशियन एंट्री पहले हो जाती है, तो आपका लगभग अठारह तारीख से लेकर चौबीस तारीख के बीच में आपका फिजिकल होने की संभावना है। ये बात को आप लिख लीजिएगा। और हाँ, क्या है ना बाबू, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है आपका फे, फेज टू में। अगर सोच रहे हो कि रिजल्ट मेरा आएगा तो मैं तैयारी करेंगे, तो मैं कसम से कह रहा हूँ कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। और हाँ, जो लोग भी सोच रहे हैं ना कि हाँ रिजल्ट तो आ ही जाएगा और बस आ ही जाएगा दोस्त, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कट ऑफ बहुत ही कम जाएगा। और यकीन कीजिए पिछला बार का जो कट ऑफ है ना, अगर आप उतना किए हैं ना तो आप मतलब इंतज़ार मत करिए, बस तैयारी कीजिए, अभी से रगड़ना स्टार्ट करिए और तब तक रगड़िए जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है। तो बस वही कहना चाहेंगे कि दोस्त क्या है ना कि मोटिवेशन कुछ नहीं होता है, बस अभी एक ही बात ध्यान में रखिए कि हाँ मुझे पढ़ना है और स्टेज टू में भाई कैसे हैंडल करोगे। पचास नंबर हर हर एक स्टेट की कटअप लगती है, उड़ीसा जैसा राज्य का पचास नंबर स्टेज टू में कटअप लगता है। बाकी आप ये मत सोचना कि स्टेज टू में चालीस ला देंगे तो हो जाएगा। बाकी ये ये जो एग्जाम है सीबीटी पास करने के लिए तीस नंबर भी सफिशिएंट है, चाहे कितना भी बड़ा मतलब राज्य हो, कितना भी ज़्यादा कटऑफ क्यों नहीं जाए। बाकी कुछ स्टेट्स ऐसे हैं पाँच छः नंबर पे भी सिलेक्शन हो जाएगा, दस नंबर पे होगा, पंद्रह नंबर पे भी सिलेक्शन होगा। तो स्टेज फर्स्ट को आप इग्नोर करिए, आपका मतलब आप एक एवरेज स्टूडेंट हैं तो आपका सिलेक्शन स्टेज टू के लिए हो जाएगा, बस स्टेज टू के लिए मेहनत कीजिए। तो इतना समझ में आया ना। बाकी सेक्शनल कट ऑफ को लेकर डाउट रहता है कि भैया मान लीजिए मैं एक सब्जेक्ट में पास हो गया हूँ, जैसे मान लीजिए कोई बच्चा एसएसआर का फॉर्म भरा है, महाराष्ट्र से है और महाराष्ट्र की कट ऑफ तेरह नंबर गई है एसएसआर का, और बच्चा का फिजिक्स में सिर्फ और सिर्फ सत्रह क्वेश्चन सही है और बाकी सभी में जीरो है, तो क्या वो बच्चा क्वालिफाई कर पाएगा? हाँ, डेफिनेटली उसका रिजल्ट हो जाएगा। तो कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। आप सभी को जैसा कि देखे होंगे पेपर रैंडम आया था। और बाकी स्टेज टू में क्या क्या होगा ये भी कुछ हम डिस्कस कर लेते हैं, एक शॉर्ट तरीके से डिस्कस करेंगे। जैसे यहाँ पे स्टेज टू में जाइएगा तो आपका थोड़ा बहुत रनिंग जो है हल्का फुल्का रनिंग वही सोलह सौ मीटर साढ़े छः मिनट की रनिंग है। और बाकी पुशअप मारना है, बारह पुशअप और बीस स्क्वाट्स मारने हैं और यही लगभग लगभग यही सब है और ज़्यादा कुछ है नहीं मेरे दोस्त। और क्या होता है कि देखिए जितने भी लड़के रनिंग पास करेंगे, पहले होता था कि हम लोग का पहले एग्जाम हो जाता, लेकिन आजकल ऐसा कर दिया गया कि पहले आप रनिंग पास करिए, रनिंग पास जो करेगा उसमें से स्टेज टू में लिया जाएगा। मतलब शारीरिक रूप से भी आपको स्ट्रांग होना है और मेंटली रूप से भी। मेंटली रूप से स्ट्रांग होने का मतलब क्या, आपका वहाँ पर सी टी स्कैन नहीं किया जा रहा है, आपका ब्रेन को जांच नहीं किया जा रहा है, वो आपको पेपर के माध्यम से जांच लिया जा रहा है कि आप फिजिक्स के दो न्यूमेरिकल सोल्व कर रहे हैं नहीं, यानी मतलब फिजिक्स, फिजिक्स हो गया, इंग्लिश हो गया, मतलब फिर से मैथ्स हो गया, इंग्लिश मतलब तो आप ला रहे हैं नहीं, आप कितना मार्क्स ला रहे हैं, कटअप को क्लियर कर रहे हैं नहीं, तो ये हुआ आपका मेंटली रूप से भी आपका जांच होगा, फिजिकली रूप से, यानी सबसे पहले फिजिकल हो जाएगा, फिर मेडिकल, देन आपका पेपर होगा। तो ये चीज़ें आप लोग समझ गए होंगे। बाकी all the best, thank you so much भाई। एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि जिनको भी वीडियो रियल लगता है कि नहीं भाई इन्फॉर्मेशन देता है और चीज़ों को मैं अपना एक्सपीरियंस के बल पर शेयर करता हूँ, ऐसा नहीं यार कोई कैंडिडेट पिछली बार गया था तो उसको कॉल किया, हाँ भाई क्या क्या होता है थोड़ा बता दो मुझे, आइडिया दे दो और मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, थोड़ा सा बता दो भाई प्लीज़ प्लीज़। देखिए बाकी यूट्यूबर क्या करते हैं कि कोई कैंडिडेट को पकड़ते हैं, प्लीज़ भाई थोड़ा सा बताओ वीडियो बनाना है ये वो, बट हाँ क्या है ना हम लोग का होता है पर्सनल एक्सपीरियंस और जो कुछ भी चीज़ें हैं या तो हम लोग खुद देखते हैं कि हाँ रात दिन ये चीज़ें हो रही है, या फिर मतलब खुद से मेरा जर्नी भी है बहुत लंबा डिफेंस एक्स एस्पिरेंट का, मतलब मैंने ऐसा नेवी का कोई पेपर नहीं है ना जो मैंने क्लियर नहीं किया है, और कोस्ट गार्ड का हो या फिर एयरफोर्स का हो। तो साथियों कहना चाहूँगा लास्ट में एट एंड बस इस चैनल पर बने रहिए, आपका सिलेक्शन की श्योरिटी हम लेते हैं, बस आपको मेहनत करना है। बाकी ये बातें कहेंगे कि यार सब लोग मेहनत कर लेंगे, मेहनत तो गधे भी करते हैं, लेकिन जीत होती है घोड़े की, घोड़े की। तो घोड़े के, घोड़े के पास क्या होता है, घोड़े के पास एक होता है उसका चालक, जो उसके पीठ पर बैठकर उसको हाँकता है कि हाँ आपको इतना तेज़ दौड़ना है। तो बस एक सही मार्गदर्शक की ज़रूरत है, और मैं अपना, मैं अपने आप को भी नहीं कहूँगा कि सही मार्गदर्शक हैं आपके, बट इतना कहूँगा कि आपको सपोर्ट करेंगे, बस जुड़ जाइए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और कहना चाहूँगा ये आपको मैं ब्लैकमेल नहीं कर रहा हूँ कि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। आप देख रहे हो अभी, देखो आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा मेहनत है फ़िलहाल, तो बस ज़्यादा कुछ नहीं, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, love you, God bless you, thanks for watching, जय हिंद।